पश्चि मंगाल और असम की दो दिवस्य दोरे पर ग्रह मंत्रिया में शह ने साधा ममता बेरजी पर निशाना कहा आज में थोड़ा लेट हो गया क्योंकि मेरा हेलिकॉप्टर खराब हो गया था लेकिन मैं यह नहीं कहूंगा कि इसमें किसी की साजिश थी मुख्यों मंत्री ममता बेरजी के नंदिग्राम में चोटिल होने की घटना को लेका चुनाव आयोग की बड़ी कारवाई आयोगने पूर्वी मिदनापूर के एसपी प्रविन प्रकाश को किया सस्पेंड डियम विबु गोयलवा ममता बेरजी के सुरक्षा निदेशक विव एक सहाई को भी किया पदमु केरल में होने वाले विधानसबा चुनाओ के लिए मुख्यमंत्री पिनाराई विजियन ने धर्मधाम विधानसबा सीट से किया नामंकन दाखिल केरल में विधानसबा चुनाओ के लिए 6 अप्रेल को होगा मतदान यूपी पंचाय चुनाओं में सीटों पर आरक्षन व्यवस्था को लेकर हाई कोट की लखनो बैंच ने सुनाया फैसला कहा वर्ष 2015 को आधार मानते वे सीटों पर किया जाय आरक्षन लागू पूर्व राजे सरकान ने कहा वर्ष 2015 को आधार मानकर आरक्षन व्यवस्था लागू करने के लिए है तयार एंडिलिया केस मामले में गरफतार मुंबई पुलिस के अधिकारी सचिन वाजे को किया गया निलंबित मुंबई पुलिस की है कारवाई नाईए दौरा वाजे को गरफतार के जाने के बात की गई दो सार्वजनिक बैंकों की निजिकरन के विरोध और कई अन्यमांग को लेकर बैंक करमी हड़ताल पर दो दिनों की हड़ताल पर रहेंगे सरकारी बैंकों के लाखो करमचारी हरताल में ग्रामिन बैंक भी शामिल बजट सत्र के दुरान हरियाना के मुख्य मंत्री मनोहर लाल ने भिवानी के मेडिकल कॉलेज के नाम को लेकर की घोशना कहा Medical College का नाम स्वतंत्रता सेनानी पंडित नेकी राम शर्मा के नाम पर रखा जाएगा देश में बीदे 24 घंटे में कोरोना की 26,513 नई मामले 120 लोगों की हुई मौत कुल 1,13,480,000 लोग महामारी की चपेट में महाराष्ट में कोरोना की रफ्तार सबसे जादा बड़ा रही है चिंता कोरोना संक्रमित बॉलिवुड एक्ट्रेस गोहर खान के खलाफ BMC का एक्शन कोरोना होने के बाद भी बाहर घुमती दिखी गोहर BMC ने एक्ट्रेस के खलाफ की F.I.R. गर्ज